क्योंकि आपको पता है कि दोस्तों मेरे पास iPhone 11 है जो कि एक, एक साल पुराना फ़ोन हो चुका है। एंड दोस्तों अभी हाल ही में बिग बिलियन डे पे हमने iPhone 14 भी परचेज किया था। तो दोस्तों iPhone 14 का नाइट मोड कैसे काम करता है, iPhone 11 का नाइट मोड कैसे काम करता है, कितना डिफरेंस है दोनों के अंदर, क्योंकि आप सब में से काफ़ी लोगों ने जो है भाई बिग बिलियन डे के ऊपर जो है या फिर दशहरा या फिर दिवाली पर दोस्तों अपना ड्रीम iphone परचेज किया है। तो iphone का जो नाइट मोड है किस तरीके से काम करता है एंड क्या परफॉर्मेंस निकल के आती है नाइट में, एक पिक्चर्स में एंड एक वीडियो के अंदर। तो दोस्तों छोटी सी वीडियो है, कंप्लीट देख लेना, आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिल जाएगी इस चीज़ से, ठीक है। एंड वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे, वीडियो को लाइक जरूर कर देना दोस्तों। तो चलिए दोस्तों दोनों कंपेरिजन देख लेते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम iPhone 11 पे चलते हैं। यहाँ पे मैं कैमरा को ओपन कर लेता हूँ। तो सबसे पहले आपका कैमरा इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा एंड सामने एक बिल्डिंग है, मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा दूंगा तो आप देख सकते हैं कितनी दूरी पर ये बिल्डिंग है। अभी नाइट मोड ऑन नहीं है और बिल्डिंग आपको दिखाई भी नहीं दे रही होगी, ऑलमोस्ट मतलब अंधेरा है वहाँ पे काफ़ी सारा। तो इसको जूम आउट कर लेते हैं एंड ऊपर आप देख पाएंगे दोस्तों, तो ऊपर आपको जो है ऑप्शन मिल जाता है एरो का। तो उस एरो वाले ऑप्शन में जब आप क्लिक करते हो तो आपको वहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं नाइट मोड को ऑन करने का एंड नाइट मोड को ऑफ करने का। तो बगल में आप देख सकते हैं जहाँ पे आपको जो है 0.0 का एक मैसेज नजर आ रहा होगा। तो जैसे ही मैंने उसके ऊपर क्लिक किया दोस्तों नाइट मोड को, तो वहाँ पर अचानक से जो है एक लाइट पड़ चुकी है, ठीक है, नीचे से बाइक निकली है। तो अभी अचानक से लाइट पड़ी है, अभी नाइट मोड ऑन हो चुका है। तो अभी यहाँ पे नीचे सर्कल आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसको आप जो है यहाँ से जो अपना एडजस्ट कर सकते हो, जो भी एक्सपोजर वगैरह है वो आप मैक्सिमम ही रखना। थोड़ा सा कम करोगे तो उसमें आगे वाइटनेस कम आएगी, ज़्यादा कर दोगे फुल कर दोगे तो वाइटनेस ज़्यादा आएगी, बट नाइट में वाइटनेस चल जाती है, कोई इशू नहीं है। एंड यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इसने नाइट मोड उठाया है थर्टी सेकेंड्स का, तो मैंने इसको इंक्रीज करके कर दिया टेन सेकेंड्स तक। देन उसके बाद आपको जस्ट सेंटर पे क्लिक कर देना है एंड फ़ोन को होल्ड रखना है, लिखा हुआ है होल्ड स्टिल, जब तक फोटो कैप्चर नहीं होती आपको होल्ड रखना है, फ़ोन को प्रॉपर हिलाना नहीं है, ऑब्जेक्ट हिलना नहीं चाहिए। उसके बाद अब देखते हैं दस सेकंड हो चुके हैं, तो अब पिक्चर कैप्चर हो चुकी है। तो पिक्चर के ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पे देखते हैं कि क्या क्वालिटी निकाली है iPhone 11 ने। तो भाई अब यहाँ पे तुम देख लो पूरा का पूरा ऐसा हुआ है कि पूरे दिन में यानी कि दोपहर में फोटो कैप्चर करिए। आप यहाँ पे ऐसा देख सकते हो, रोड के ऊपर ऐसा लग रहा है कि दोपहर की धूप निकली हुई है और ऊपर पता ही नहीं चल रहा है। मतलब iPhone 11 में बिल्डिंग तो ऑलमोस्ट पूरी क्लियर आ गई है, वही दिन वाली मतलब ऐसा फील हो रहा है कि दिन में फोटो कैप्चर करिए, बट क्लियरिटी इतनी नहीं आती जितनी दिन में मतलब आपको देखने को मिलती है, डे में देखने को मिलती है ना, तो इतनी क्लैरिटी नहीं मिलती है। अब दोस्तों सेम चीज़ हम iPhone 14 पे आ चुके हैं। iPhone 14 का यहाँ पे हम जो है कैमरा ओपन कर लेते हैं। सेम चीज़ ऊपर ही आपको वही सेम फंक्शन देखने को मिल जाते हैं जो iPhone 11 में मिल रहे थे, सेम टू सेम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। कंप्लीट वही लोकेशन है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। बट iPhone जो 14 है उसने थोड़ी सी लाइट यहाँ पे दे रखी है, ऐसा शो हो रहा है कि थोड़ा लाइट अभी है, बट एक्चुअल में लाइट नहीं है वहाँ पे, बट ये बाइट वो थोड़ी सी लाइट को कैप्चर कर रहा है। अब जैसे ही हम वहाँ पे नाइट मोड ऑन करेंगे, एक्सपोजर मैंने इसका भी 200 मतलब बिल्कुल मैक्सिमम कर दिया, जो मैक्सिमम होता है, ठीक है, 2.0 तक होता है। तो यहाँ से आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हो अपनी मर्जी से, कोई दिक्कत नहीं है। नाइट मोड ऑन किया, बाई डिफॉल्ट इसने भी थर्ट, तीन सेकंड उठाया, बट मैंने इसको इंक्रीज करके टेन सेकंड कर दिया। तो यहाँ से आप कम ज़्यादा कर सकते हो। अब ऑब्जेक्ट पे एक बार बस क्लिक कर देना है एंड फोटो पे जब क्लिक करोगे तो बस इसको पकड़ के रखना है, अच्छे से होल्ड रखना है फ़ोन को ताकि ऑब्जेक्ट ना हिले। अब एक्चुअल रिजल्ट क्या निकल के आता है देख लेते हैं यहाँ पे iPhone 11 के कंपैरिजन में। तो फोटो कैप्चर हो चुकी है दोस्तों एंड यहाँ पे मैं फोटो पे क्लिक करता हूँ। दोस्तों आप लोगों ने एक चीज़ नोट की होगी, फोटो में क्वालिटी में कितना फ़र्क है iPhone 11। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये iPhone 14 की फोटो है एंड साथ में मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पर पहले मैं जूम करके दिखा देता हूँ यहाँ पे थोड़ा सा, एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा पता चल रहा है कि अभी नाइट की फ़ोटो है, क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर एक वो नाइट वाली फीलिंग आ रही है कि नाइट है। बट iPhone 11 के अंदर आप देखोगे तो iPhone 11 के अंदर ये चीज़ नहीं देखने को मिल रही थी, वहाँ पे ऐसा लग रहा था कि दोपहर का समय है। तो अभी मैं दोनों की फ़ोटो आप लोगों को यहाँ पे एक साथ दिखा देता हूँ। तो क्या सबसे पहले हम iPhone 11 की जो हमने पिक्चर ली है उसको थोड़ा सा जूम करके देख लेते हैं। सबसे पहले तो आप यहाँ पे डिफरेंस दोनों की तरफ देख ही सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फोटो थोड़ी सी वाइटनेस में ज़्यादा है iPhone 11 की। ऊपर जो क्लाउड है क्लाउड के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा मतलब कि उसको वाइट कर रखा है इसने, ठीक है, क्योंकि हमने वैसे भी जो एक्सपोजर काफ़ी बढ़ाया हुआ था। एंड नीचे की तरफ अगर आप देखोगे जहाँ पे गाड़ी खड़ी हुई है तो यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे नाइट नहीं है भाई, दिन हो रहा है, दोपहर की धूप निकल रही है, ठीक है। तो यहाँ पे तुम देख सकते हो एंड ऊपर आप यहाँ पे देख सकते हो टॉप पर जो कि रात को स्टार दिखाई दे रहे हैं, तारे दिखाई दे रहे हैं, बट मौसम का बिल्कुल भी वेदर का पता नहीं लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि यार या आसमान वगैरह है ही नहीं, ठीक है। तो अब यहाँ से थोड़ा सा कलर कोडिंग तो आप लोगों ने देख ही ली, काफ़ी ज़्यादा मतलब कि नेचुरल कलर आ रहे हैं, ठीक है। बट यहाँ पे फिर भी ज़्यादा वाइटनेस होने की वजह से सब कुछ वाइट वाइट सा दिखाई दे रहा है ज़्यादातर मैक्सिमम। नीचे तो आप जो फ्लोर है वो देख ही सकते हो, रोड वगैरह, गाड़ी का कलर देख सकते हो। अब यही सेम फोटो हम देखने वाले हैं यहाँ पर जो हमने 14 से कैप्चर करी हुई है। तो अब यहाँ पे देखो, आप डिफरेंस देखो यार 14 में एंड 11 में इतना ज़्यादा डिफरेंस है। आप यहाँ पे डिटेल देख सकते हो। पहले तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ कि आप गाड़ी का कलर देख लो, यहाँ पे रोड देखो, और रोड से देखने से अगर दूर से आप फोटो देख रहे हो तो यहाँ पता चल रहा है कि भाई नाइट की फ़ोटो है, दिन की फ़ोटो नहीं है, दोपहर की फ़ोटो नहीं है, ये नाइट की फ़ोटो है भाई, अंधेरे में ली हुई फ़ोटो है। अब यहाँ पे तुम जूम कर लो, ठीक है। पेड़ में जो ये वृक्ष है, यहाँ पे ट्रीज आप देख रहे हो, यहाँ पे जो कलर आ रहा है ना, देखो बिल्कुल नेचुरल कलर आ रहा है, ग्रीन। और वहाँ पे iPhone 11 के अंदर सेम, मतलब जो एक्सपोजर है मैंने सेम रखा, दोनों में कम ज़्यादा नहीं रखा था, दोनों ही 2.0 उसमें था एंड 2.0 इसमें था। एंड फिर भी आप यहाँ पे देख सकते हो पिक्चर क्वालिटी कितनी ज़बरदस्त है iPhone 14 की। एंड यहाँ पर जो स्काई है, स्काई का एक्चुअल कलर आपको देखने को मिल रहा है नाइट में जो एक्चुअल कलर था। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो स्टार दिखाई दे रहे हैं छोटे छोटे, आपको तीन स्टार यहाँ दिखाई दे रहे हैं। एंड ये जो मेन बड़े स्टार हैं आप यहाँ पे देख सकते हो।
प्रॉपर क्लियरली यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। बट अगर यही सेम चीज़ आप iPhone 11 में देखोगे तो यहाँ पर जो तीन स्टार हैं वो बहुत ही काफ़ी ज़्यादा ध्यान से देखने में दिखाई देंगे, ठीक है। बट जो ऊपर वाले स्टार है वो, जो बड़े स्टार है वो दिखाई दे रहे हैं बस। बाकी दोस्तों आप लोगों ने पिक्चर को देख के जो आइडिया लगाई लिया होगा कि भाई iPhone 11 2019 का मॉडल है एंड iPhone 14 जो है अभी हाल ही में 2022 में लॉन्च हुआ था। एंड दोस्तों इनकी क्वालिटी के अंदर काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। iPhone 11 का नाइट मोड इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, बेसिक वाला नाइट मोड आपको मिल जाता है, बट iPhone 14 का जो नाइट मोड है, नाइट मोड में अगर आप लो लाइट में कोई भी पिक्चर कैप्चर करते हो भाई इस फ़ोन के अंदर, तो भाई ज़बरदस्त पिक्चर आपको देखने को मिलने वाली है। एंड जितना ज़्यादा प्रोफेशनल बंदा होगा जिसको फोटोग्राफी की नॉलेज होगी तो वो iPhone 14 से ना ज़बरदस्त पिक्चर ले सकता है, ज़बरदस्त वीडियो बना सकता है नाइट मोड पे। बाकी दोस्तों iPhone 14 के अंदर आपको पता है कि भाई एक्शन मोड मिल जाता है, ठीक है, सिनेमैटिक मोड मिल जाता है, बट iPhone के अंदर ऐसा कुछ नहीं है, आपको सॉफ्टवेयर के जरिए करना पड़ेगा जो भी कुछ करना पड़ेगा। बट iPhone 14 इस साल बिग बिलियन डे पे काफ़ी ज़्यादा सेल आउट हुआ है दोस्तों। तो दोस्तों मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। अगर दोस्तों आप जो है कैमरा के ऊपर कुछ अलग से वीडियो चाहते हैं, डेडिकेटेड वीडियो चाहते हैं, कैमरा के फंक्शंस वगैरह पे, कैमरा कैसे काम करता है, कौन कौन से फीचर्स होते हैं, हमें कौन कौन से डेली रूटीन में कैसे इसको यूज़ करना होता है, अगर आप जानना चाहते हैं तो मुझे आप वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। मैं एक डेडिकेटेड वीडियो जो है प्रॉपर एक क्रिएट कर दूंगा, पूरे कैमरा फीचर आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूंगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ छोटी सी वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आए इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को Subscribe करना।